नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आप सभी को नवरात्रि के पावन दिनों की हार्दिक शुभकामनाएँ। दोस्तों, नवरात्रि के किसी भी दिन तुलसी में चढ़ा देना, ये एक चीज दूर हो जाएगा, आपका दुर्भाग्य और नहीं रहेंगी आपके जीवन में धन की कोई भी कमी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में लिखें जय मां दुर्गा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, नवरात्रि के बहुत ही पावन दिन चल रहे हैं और ऐसे में यदि आप लक्ष्मी जी का स्वरूप मानने वाली तुलसी मैया अंदर ये एक चीज चढ़ा देते हैं तो बड़ी से बड़ी मनोकामना भी आपकी पूरी हो जाती है। यदि आप ये वाला उपाय कर लेते हैं नवरात्रि के किसी भी एक दिन, तो दोस्तों आपको बता दें कि तुलसी मैया को देवी लक्ष्मी जी का स्वरूप माना जाता है और यदि आपके जीवन में धन से जुड़ी कोई भी समस्या चल रही है तो आपको नवरात्रि के दिनों में तुलसी में ये एक चीज जरूर डालनी है और सिर्फ एक बार डालनी है, आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना पूरी हो जाएगी। कभी भी आपको पूरे जीवन में धन से जुड़ी समस्याएँ परेशान नहीं करेंगी। आपको बता दें कि तुलसी मैया जो है वो लक्ष्मी जी का स्वरूप तो मानी ही जाती है। श्री हरि कृष्ण को और विष्णु भगवान को, दोनों को ही ना तुलसी मैया बहुत ही ज्यादा प्रिय है। और जब भी हम विष्णु भगवान का भोग लगाते हैं, श्री कृष्ण को भोग लगाते हैं, तो तुलसी दल जरूर डालते हैं, क्योंकि बिना तुलसी दल के कभी भी श्री हरि विष्णु भोग स्वीकार नहीं करते हैं। और यही कारण है कि तुलसी का एक पत्ता चाहे हम डालें, लेकिन उनके भोग में जरूर डालते हैं। आपके घर भी यदि तुलसी का पौधा होगा तो आप ये बात जरूर जानते होंगे। आप देखिए, जब श्री हरि विष्णु को तुलसी का पौधा इतना प्रिय है, सबसे ज्यादा प्रिय है, ऐसे में धन की देवी माता लक्ष्मी आप पर प्रसन्न जरूर होंगी। यदि आप तुलसी के पौधे में नवरात्रि के दिनों में ये एक चीज डाल देते हैं, क्योंकि श्री हरि विष्णु जहाँ पर होते हैं, जिस व्यक्ति से प्रसन्न होते हैं, मां लक्ष्मी तो उस व्यक्ति से स्वयं ही प्रसन्न हो जाती है और मां लक्ष्मी धन की देवी उसी जगह पर वास करती है जहाँ श्री हरि विष्णु है। तो तुलसी के पौधे में आपको वो कौन सी चीज चढ़ानी है ये हम आपको बताएँगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय बता देते हैं, जो कि है सबसे पहला उपाय दोस्तों, खास करके ये जो पहला वाला उपाय है ये उन लोगों के लिए करना है जिनके जीवन में धन को लेकर बहुत ज्यादा परेशानियाँ आती है, जो बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं इस चीज को लेकर के कि कैसे उनका धन उनके पास आए और वो धन आए तो रुके भी, क्योंकि धन कभी-कभी इंसान के आता तो है, लेकिन ज्यादातर लोगों की यही समस्या होती है कि उनका वो धन उनके पास रुकता नहीं है। किसी ना किसी कारणवश कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि उनका वो पैसा उनके हाथ से बहुत तेजी के साथ निकलता चला जाता है।
दोस्तों, नवरात्रि के ये जो दिन चल रहे हैं ना,
ये बहुत ही पावन दिन है।
और आप सभी जानते हैं कि तुलसी जी जो होती है, तुलसी जी का जो पौधा होता है ना, वो कोई साधारण पौधा नहीं होता है। यदि आप तुलसी के पौधे को सही दिशा में सही जगह पर लगा लेते हैं और तुलसी से कुछ नियमों को यदि आप सही तरीके से जान करके फॉलो कर लेते हैं ना, तो कभी भी आपको धन से जुड़ी समस्याओं का सामना करना ही नहीं पड़ता है। क्योंकि बहुत सारे लोग तुलसी का पौधा तो घर में लेकर आते हैं, उसे लगाते भी हैं, लेकिन बहुत सारी गलतियां भी उसके साथ कर देते हैं, जिससे कि उनके जीवन के जो कष्ट होते हैं ना, वो कम नहीं हो पाते हैं। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि आज की वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि आपको कौन सी दिशा में तुलसी का पौधा लगाना है, कौन-कौन से नियम है जिनको आपको जानना जरूरी है। तो चलिए बात कर लेते हैं पहले उपाय की कौन सा है वो पहला उपाय जो आपके जीवन में धन से जुड़ी समस्याओं को बिल्कुल समाप्त कर देगा। वैसे तो ये वाला उपाय पूरे साल में आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन नवरात्रि के किसी भी एक दिन कर लेते हैं ना, विश्वास मानिए कभी भी आपको पूरे जीवन में धन को लेकर कोई समस्या नहीं आएगी, कभी भी आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा। पैसे के लिए तो करना क्या है, देखिए तुलसी का पौधा आपके घर में होगा ही, और यदि नहीं भी है ना, सबसे पहले आपको एक तुलसी का पौधा लेकर के आना है और अपने घर की उत्तर दिशा में आपको उसे लगाना है। और यदि है तो कोई बात नहीं है, ठीक है ना। यदि आपके घर में तुलसी का पौधा है तो आपको करना क्या है, आपको एक दीपक तैयार करना है। मिट्टी का दीपक ले लीजिए, ठीक है ना। आप चाहे तो घर पर आटे का भी बना सकते हैं, तो आप चाहे तो आटे का बना ले, चाहे मिट्टी का बना ले। एक दीपक आपने ले लिया, अब आपको उसके अंदर गाय का शुद्ध देसी घी डालना है, ठीक है ना। और आपको उसके अंदर गोल वाली बाती लगानी है। अब उसी दीपक के आपको चुटकी भर हल्दी भी डालनी है, पीसी हुई हल्दी जो होती है ना, चुटकी भर उसी दीपक के अंदर जिसके अंदर आपने देसी घी डाला है ना, चाहे आटे का बनाया दिया चाहे मिट्टी का लिया दिया, आप कोई सा भी ले सकते हैं। चुटकी भर हल्दी डाल करके ना आपको शाम के समय में छह से सात बजे के बीच वो दीपक तुलसी जी के पौधे के पास जलाना है। अब जलाना कैसे है ये भी समझ लीजिए। कुछ लोग क्या करते हैं कि तुलसी के पौधे के पास दीपक तो जलाते हैं, लेकिन उस दीपक को डायरेक्टली या तो जमीन पर रख या गमला यदि बड़ा है तो उसके पास रख देते हैं, या मान लो पत्थर का है तुलसी जी का पौधा, जो गमला है वो पत्थर का है तो उसके पास रख देंगे। ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। जब भी आप तुलसी जी के पौधे के पास दीपक जलाएं ना, आपको उस दीपक के नीचे थोड़े से अक्षत यानी कि चावल होते हैं ना, बिना टूटे हुए उसे ही हम अक्षत बोलते हैं, तो आपको वो थोड़े से चावल उस दीपक के नीचे रखने हैं। आप चाहे तो फूल यदि आपके पास है ना, फूल की पंखुड़ियां भी दीपक के नीचे रख सकते हैं, ठीक है ना। और ये दीपक कब जलाना है, छह से सात के बीच। यदि आप जला लेते हैं ना, आप देखेंगे कि आपके पूरे जीवन में कभी भी आपको धन से जुड़ी समस्याओं का सामना करना ही नहीं पड़ेगा। क्योंकि हमने आपको बताया ना दीपक तो लोग बहुत सारे लोग जलाते हैं, लेकिन ये चीज बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं। यदि आप डायरेक्टली जमीन पर रखकर के दीपक को जला रहे हैं ना, तो इससे आपके जीवन में कष्ट घटने की बजाय बढ़ सकते हैं। तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। यदि आपके पास कोई सी तांबे वगैरह की प्लेट हो ना, तो आप उसमें भी रखकर के दीपक को जलाएं। तो दोस्तों, वैसे तो आपको जब भी आप दीपक जलाते हैं ना अपने घर में प्रतिदिन तुलसी के पौधे के पास यदि आप दीपक जलाते हैं तो इसी तरह से जलाएं, चुटकी भर हल्दी डाल करके और अक्षत दीपक के नीचे रख करके, क्योंकि हल्दी जो होती है ना, श्री हरि विष्णु को बहुत ही ज्यादा प्रिय होती है और तुलसी जी जो होती है वो श्री हरि विष्णु को बहुत प्रिय होती है। ऐसे में यदि आप तुलसी के पौधे के नीचे एक घी का दीपक प्रतिदिन जलाते हैं ना शाम के में, तो ये बहुत ही उत्तम होता है। और नवरात्रि के जो दिन होते हैं ना, आप सभी जानते हैं कि नौ माता रानी इन दिनों में हमारे घरों में आती है और इसी के साथ धन की देवी माता लक्ष्मी भी हमारे घर में आती है। तो हमें उनके स्वागत के लिए भी बहुत अच्छे से तैयारियां करनी चाहिए और धन की देवी माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए श्री हरि विष्णु को भी जरूर प्रसन्न करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, लक्ष्मी जी का पूजन तो करते हैं लेकिन श्री हरि विष्णु का पूजन नहीं करते हैं। आपको बता, धन की देवी माता लक्ष्मी वहां वास करती है जहां श्री हरि विष्णु होते हैं। इसीलिए आप इस तरह से एक दीपक नवरात्रि के दिनों में जलाकर देख लें। आप देखेंगे कि जैसे ही आप ये उपाय करेंगे ना, आपके जीवन में धन से जुड़ी समस्याएं बहुत तेजी के साथ दूर होती चली जाएगी। आपको अपने पूरे जीवन में कभी भी धन को लेकर परेशान नहीं होना पड़ेगा। आपके घर के जितने भी सदस्य होंगे ना, सभी के सब सुख को भोगेंगे और सुख समृद्धि का आपके घर में वास होगा। तो दोस्तों, ये पहला उपाय जो हमने आपको बताया है दोस्तों, अब जल्दी से बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की। अब ये जो दूसरा उपाय है ना, ये खास करके उन लोगों के लिए है जिनके जीवन में पैसा आ ही नहीं रहा है। एक होता है कि पैसा आ रहा है, रुक नहीं रहा है, और एक वो लोग भी होते हैं जो दिन रात मेहनत करते हैं, उसके पश्चात भी सफलता नहीं कर पाते हैं, या उनके जीवन में सदैव उन्हें धन को लेकर बहुत ज्यादा परेशान होना पड़ता है, या जिन्हें ऐसा लगता है ना कि अब उनके जीवन में कोई रास्ता नहीं बचा है, कैसे करें, क्या करें, कहीं से उन्हें ऐसा लग रहा है कि अब हर तरफ से हार चुके हैं ना, तो उनको ये वाला उपाय करना है। मानिए दोस्तों, आपके जीवन में चाहे आप किसी भी मोड़ पे हो, चाहे आपको कितनी भी बड़ी समस्या क्यों ना हो, धन को लेकर आप कितने भी परेशान क्यों ना हो, आप ये दूसरा वाला उपाय यदि कर लेते हैं न, कभी भी आपको अपने पूरे जीवन में धन को लेकर कोई समस्या नहीं आएगी, कभी भी आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा।
देखिए, जब व्यक्ति का दुर्भाग्य उसके पीछे पड़ जाता है तब व्यक्ति हर तरफ से हार जाता है। और ये वाला जो उपाय हम आपको बता रहे हैं कि आपको नवरात्रि के दिनों में तुलसी में ये एक चीज डालनी, ये आपके दुर्भाग्य को भी सौभाग्य में बदल देगी। तो करना क्या है, आपको आपको लेना है सिर्फ गाय का कच्चा दूध, ठीक है ना, कच्चा ही दूध लेना है, आपको ये चीज बिल्कुल ध्यान रखनी है। और वो कच्चा दूध आपको जल में मिला करके आपके घर में जो शुद्ध जल आप तुलसी जी में चढ़ाते हैं ना, उसी जल के अंदर मिला करके आपको तुलसी की जड़ में डालना है। किस दिन? नवरात्रि के किसी भी दिन, किसी भी एक दिन ये उपाय कर लीजिए, केवल रविवार का दिन छोड़ करके, क्योंकि आपको बता दें रविवार के दिन, एकादशी के, अमावस्या के दिन, पूर्णिमा के दिन, इन दिनों में कभी भी तुलसी जी के पौधे को ना छुआ जाता है और ना ही तुलसी जी की जड़ में दूध चढ़ाया जाता है और ना ही जल चढ़ाया जाता है। लेकिन नवरात्रि के दिनों में यदि आप एक दिन ये उपाय कर लेते हैं कि तुलसी की जड़ को कच्चे दूध से आप सींच देते हैं, श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी आपके जीवन में किसी भी दुख को, किसी भी कष्ट को, कितनी भी बड़ी धन की कमी को होने नहीं देते हैं, रुकने नहीं देते हैं। उन दोनों का आशीर्वाद आपको ऐसा मिलता है कि आपके जीवन के सारे कष्ट, सारे दुख कहीं दूर ही भाग जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि कहते हैं जो व्यक्ति तुलसी की जड़ को कच्चे दूध से सींच देता है उसका दुर्भाग्य भी सौभाग्य में बदल जाता है। और दोस्तों, यदि ये उपाय आप बृहस्पतिवार के दिन कर लेते हैं तो आपको बता दें कि ये उपाय सोने पे सुहागा हो जाता है। यदि आप बृहस्पतिवार के दिन तुलसी की जड़ में कच्चा दूध चढ़ा देते हैं और शाम के समय में, ठीक है ना, शाम के समय में जो आप दीपक जलाते हैं तुलसी जी के पौध पास, उसके अंदर चुटकी भर हल्दी डाल देते हैं, तो ये उपाय और भी ज्यादा बढ़िया हो जाता है। तो आप प्रयास करें कि जब भी आप तुलसी जी के पौधे के पास शाम के समय दीपक जलाए, उसमें एक चुटकी हल्दी जरूर डालें और तुलसी की जड़ में, ठीक है ना, तुलसी की जड़ में आप कच्चा दूध जरूर डालें, खास करके बृहस्पतिवार के दिन। और दोस्तों, इसी के साथ जल्दी से बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की। देखिए, यदि आपके घर में कोई बहुत ज्यादा बीमार रहता है, बीमारियां आपके घर में पीछा नहीं छोड़ती है, तो आपको करना है जो जल आप तुलसी जी के पौधे में चढ़ाते हैं, उस जल के अंदर आपको चुटकी भर हल्दी डालनी है और हल्दी मिला हुआ वो जल आपको तुलसी जी के पौधे को चढ़ाना है। आपके घर में कभी भी कोई व्यक्ति बीमार नहीं होगा। आपके घर के जो रोग है, जो कष्ट है, वो बहुत तेजी के साथ आपके जीवन से दूर होते चले जाएंगे और धन की वर्षा आपके घर में होने लगेगी।
यदि आप ये वाला उपाय भी कर लेते हैं, चुटकी भर हल्दी डाल करके आप वो जल तुलसी जी को अर्पित करते हैं। दोस्तों, इसी के साथ बता देते हैं वो कौन सी गलतियां हैं जो आप अक्सर तुलसी के पौधे से जुड़ी हुई गलतियां कर देते हैं। देखिए, सबसे पहली गलती कि कभी भी आपको रविवार के दिन, एकादशी, पूर्णिमा, अमावस के दिन जल नहीं चढ़ाना है और ना ही तुलसी के पत्तों को छूना है, तोड़ना है। दूसरी गलती की कुछ लोग नाखूनों से तुलसी के पत्तों को तोड़ लेते हैं, जिससे कि व्यक्ति का दुर्भाग्य उसके पीछे पड़ जाता है। कभी भी आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, ठीक है ना। गलती क्या करते हैं कि तुलसी के पौधे को वो लोग दक्षिण दिशा में लगा लेते हैं। यदि आप अपने घर में तुलसी का पौधा लेकर आए हैं या पहले से ही आपके घर में तुलसी का पौधा है और वो दक्षिण दिशा में लगा है ना, तुरंत आप उसकी दिशा बदल करके उत्तर दिशा में लगा दें, क्योंकि यदि दक्षिण दिशा में आपके घर में पौधा लगा है तो आप कितनी भी पूजा कर लीजिए, कितने भी उपाय कर लीजिए, आपके जीवन के कष्ट और दुख कम नहीं होने वाले हैं, ठीक है ना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, आप इसको बिल्कुल ध्यान की भूल करके भी आपको दक्षिण दिशा में तुलसी का पौधा नहीं लगाना है, क्योंकि दक्षिण दिशा जो होती है वो यम देवता की दिशा होती है और हमारे पितरों की दिशा होती है। आप सभी जानते होंगे, तो भूल कर भी आपको ये गलती नहीं करनी है। दोस्तों, इसी के साथ कुछ लोग क्या करते हैं कि तुलसी के पौधे को ना डायरेक्टली छत पर लगा देते हैं, जो कि बिल्कुल भी शुभ नहीं माना जाता है। डायरेक्ट धूप में कभी भी तुलसी का पौधा नहीं लगाया जाता है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आप तुलसी जी को कष्ट दे रहे हैं और आप अपने को भी कष्टकारी बना रहे हैं। तो आपको डायरेक्टली छत पर तुलसी का पौधा नहीं लगाना है। आप अपने घर में किसी ऐसी जगह पर तुलसी का पौधा लगाए जहां पर थोड़ी धूप आए, लेकिन ज्यादा मतलब छांव भी उनको तुलसी मैया को मिले, ठीक है ना। और तुलसी का पौधा जब भी आप अपने घर में रखते हैं या लगाते हैं, कभी भी आपको तुलसी के पौधे के पास गंदगी नहीं रखनी है। इससे तुलसी मैया का अपमान होता है, क्योंकि वो लक्ष्मी जी का स्वरूप है। कभी भी आप उन्हें केवल एक पौधा समझने की गलती ना करें। सदैव आप तुलसी जी के पौधे के पास साफ सफाई रखें और कभी भी तुलसी जी के पौधे को शौचालय, वॉशरूम के पास भी आपको भूल करके भी नहीं रखना है। तो दोस्तों, इन नवरात्रि के दिनों में यदि तुलसी का पौधा नहीं है आपके घर में तो आप लेकर के आए और अपने घर की उत्तर दिशा में आप उस पौधे को लगाए। आप देखेंगे कि कभी भी आपके जीवन में आपको धन की कमी नहीं होगी। और यदि आपके घर में पहले से ही तुलसी का पौधा है तो जो उपाय हमने आपको बताए हैं वो उपाय आप देख लीजिए। आपके जीवन में जितनी भी धन को लेकर के समस्याएं हैं न, वो सारी की सारी समाप्त हो जाएंगी। दोस्तों, हमें पूरा विश्वास है कि आपको उपाय जरूर समझ में आए होंगे, वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। इसके पश्चात भी यदि आपको कुछ भी हमसे पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम जल्दी से जल्दी आपको बताने का प्रयास करेंगे।
इसी के साथ हम माता रानी से यही प्रार्थना करते हैं कि इस नवरात्रि में आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना पूरी हो जाए, कभी भी आपके जीवन में कोई समस्या ना हो, आपके में सुख समृद्धि का वास हो, धन की देवी माता लक्ष्मी का श्री हरि विष्णु सहित आपके घर में वास हो। दूसरा उपाय आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सदाबहार फूल के कुछ ऐसे उपाय जिन उपायों को यदि आप नवरात्रि पर कर लेते हैं तो फिर कभी आपके जीवन में बहुत सारी समस्याएं स्वयं ही हल हो जाएंगी। जी हां दोस्तों, और आपको बता दें कि सदाबहार का जो पौधा होता है उसके जो फूल होते हैं वो बहुत ही आसानी से आपको प्राप्त भी हो जाते हैं। और इसी के साथ आपको बता दें कि वनस्पति शास्त्र का सबसे महत्वपूर्ण पौधा माना गया है ये चमत्कारी पौधा। जी दोस्तों, सदाबहार का पौधा माता वैष्णो को अति प्रिय है। नवरात्रों में माता की चौकी पर जरूर रखा जाता है। इसके कई दिव्य प्रयोग हैं। इसके साधारण से साधारण उपाय करके लोग अपना भाग्य चमका लेते हैं। मैया की कृपा सदैव उन पर बरसती है। दोस्तों, आपको बता दें, जितने भी धनवान व्यक्ति है, जितने भी पैसे वाले लोग हैं, उन सभी के घरों में आपको ये पौधा हंड्रेड परसेंट मिलेगा। और दोस्तों, आपको बता दें कि सदाबहार का जो पौधा होता है उसमें कई फूल हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि सदाबहार का जो पौधा होता है वो बहुत आसानी से उग जाता है और इसे कहीं पर भी आप बहुत आसानी के साथ उगा सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें सबसे बड़ी बात कि ये जो सदाबहार के रंग बिरंगे फूल हैं ना, ये आपकी किस्मत को बदल देंगे, आपकी किस्मत को रातों रात चमका देंगे। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से ये रंग बिरंगे फूल होते हैं और जैसे ये रंग बिरंगे कलर के होते हैं, उसी तरह से ये तुम्हारी जिंदगी में भी रंग बिरंगे रंग भर देंगे। दोस्तों, आप एक बार इस पौधे को जरूर आजमा कर देखें और इसके लाभ भी आप स्वयं देख लेंगे। यदि आप भी अपने जीवन में बहुत मेहनत करते हैं, बहुत प्रयास कर रहे हैं, जिंदगी में सफल होने का मगर सफल नहीं हो पा रहे हैं, बार बार आपको असफलता का मुंह देखना पड़ रहा है, आप बार बार निराश हो रहे हैं, तब तो आपको यह उपाय जरूर ही कर लेना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति कोई अपना व्यापार शुरू करता है, कोई काम शुरू करता है और यदि उसे उसमें नुकसान होने लगे और उसका वो व्यापार ना चले तो व्यक्ति बहुत हो जाता है और वो सोचने लगता है कि अब इस व्यापार को मैं बंद ही कर देता हूं, अब इस काम को करने से कोई फायदा नहीं है, जब इस काम से मुझे कोई मुनाफा ही नहीं हो रहा है, मेरी आर्थिक स्थिति अच्छी हो ही नहीं पा रही है। फिर व्यक्ति परेशान होकर सोचता है कि चलो हटाओ, रहने दो, इस काम को अब हम हटा देते हैं, बंद कर देते हैं, कोई दूसरा काम कर लेते हैं। और इसी तरह से व्यक्ति काम भी बदलते रहते हैं, बहुत कोशिश करते हैं, किंतु उसके बावजूद उनको सफलता प्राप्त नहीं हो पाती है, जैसा वो चाहते उनकी मनोकामना पूरी नहीं हो पाती है, उनका व्यापार नहीं चल पाता है।
तो यदि आप भी अपने जीवन में कोई व्यापार कर रहे हैं और आपको बार बार उसमें नुकसान देखने को मिल रहा है या जो भी काम आपने शुरू किया है वो काम आपका नहीं चल पा रहा है, जिस चीज को लेकर आप बहुत ज्यादा परेशान हैं, किसी खास क्षेत्र में आपने तैयारी कर रखी है किंतु उसमें भी आपको सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही है, तब आपको एक बार, केवल एक बार इस उपाय को जरूर करके देखना चाहिए। आप इसके परिणाम, लाभ, इसके चमत्कारी लाभ आप खुद देख लेंगे। इसी के साथ दोस्तों, इस उपाय को वो लोग भी कर सकते हैं जिनके सर पर बहुत ज्यादा कर्जा हो गया है या जिसने किसी से बहुत ज्यादा उधार पैसा ले लिया है और वो उस उधार को चुकाने में सक्षम नहीं है, चुका नहीं पा रहे हैं। किंतु कभी-कभी होता ये है कि व्यक्ति चाहे कितनी भी मेहनत कर ले, उसके पश्चात उसको सफलता प्राप्त नहीं हो पाती है। और दूसरी तरफ ऐसे भी लोग होते हैं जो दिन रात मेहनत करके धन कमाते हैं, किंतु उनके हाथ में धन बहुत तेजी के साथ वो धन उनका चला जाता है। कभी बीमारियों में वो पैसा चला जाता है तो कभी किसी अन्य चीज में वो पैसा उनका चला जाता है। कुल मिलाकर आप कह सकते हैं कि उनका जो धन है वो अच्छे कार्य में कम जाता है, किंतु बीमारियों में और बुरे कार्यों में ज्यादा उनका वो धन बर्बाद हो जाता है, जिसको लेकर वो बहुत परेशान रहते हैं। और महीना खत्म होने से पहले ही उन्हें किसी न किसी से उधार लेना पड़ जाता है। और देखिए, उधार व्यक्ति कभी भी अपनी मर्जी तो लेता नहीं है। जब व्यक्ति के ऊपर बहुत ज्यादा परेशानी आ जाती है, उसके जीवन में बहुत सारे कष्ट आ जाते हैं, जिसके चलते उस व्यक्ति को अपना घर चलाने के लिए और बहुत सारी आवश्यकताएं ऐसी होती हैं जिन्हें पूरा करना व्यक्ति का दायित्व होता है, जिसके चलते वो किसी ना किसी से पैसा उधार ले लेता है, ये सोचकर कि अगले महीने उस पैसे को मैं चुका दूंगा। किंतु जैसे ही अगला महीना आता है, समस्याएं और परेशानियां खत्म होने का नाम ही नहीं लेती हैं, जिसके चलते उसके सर पे कर्जा बढ़ता ही चला जाता है और वो उस कर्जे को चुकाने में धीरे असक्षम होता चला जाता है। उस कर्जे को चुकाने में उसे बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। या कभी-कभी व्यक्ति इतना ज्यादा भी कर्ज में डूब जाता है कि उसके बस के बाहर हो जाता है कर्जे को अपने सर से उतारना। जी हां दोस्तों, तो यदि आपके जीवन में भी ऐसी कोई समस्या है तो आपको ये उपाय जरूर ही कर लेना चाहिए। दोस्तों, हम आपको बताएंगे ऐसे चमत्कारी फूल के बारे में, ऐसे लाभदायक फूल के बारे में, जिसका उपाय यदि आप कर लेते हैं तो आप खुद देखेंगे कि कितने ज्यादा चमत्कारी लाभ उस पौधे के है यदि इसका सही प्रकार उपयोग किया जाए, उपाय किया जाए और भगवान को ये फूल अर्पित कर दिया जाए तो यकीन मानिए आपके जीवन की सारे कष्ट, सारी परेशानियां तो दूर हो ही जाएंगी। साथ ही साथ जो भी आपकी मनोकामना है वो बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी। इसी के साथ दोस्तों, आपके जीवन में यदि धन से जुड़ी समस्याएं बन चुकी हैं, आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है, यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में, आपके घर में धन की वर्षा होने लगे तो आपको कुछ करना है। केवल इस पौधे को अपने घर में लेकर आना है और जब आप इस पौधे को अपने घर में लेकर आएंगे, अपने घर में लगाएंगे, तो ये खुद ही धन को खींचकर आपके घर में ले आएगा। दोस्तों, इस उपाय को करने के पश्चात जब भी आप जो काम करेंगे ना, उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। और इस उपाय को करने के पश्चात यदि आप मिट्टी भी बेचने जाएंगे ना, तो उससे भी आपको कई गुना लाभ प्राप्त होगा। तो आज की वीडियो में हम आपको 3 से 4 उपाय ऐसे बताएंगे जो सदाबहार फूल के ही उपाय है और जिन उपायों यदि आप कर लेते हैं तो आपको कई गुना लाभ इन उपायों का मिल जाएगा। तो आपको केवल इतना करना है कि आपको जो भी उपाय हम आपको बताएंगे उन्हें बहुत ध्यानपूर्वक सुनना है और उपायों को अच्छे से समझ के करना है, जिससे कि आपसे कोई भूल चूक ना हो। बिल्कुल अच्छे से आप वीडियो को पूरा देखें और उपायों को तभी करें जब आप वीडियो को पूरा देख लें और उपायों को अच्छे से समझ लें, तभी आपको ये उपाय लाभ देंगे। दोस्तों, इसी के साथ कमेंट सेक्शन में सबसे पहले माता शेरोवाली के लिए जयकारा लगा दें। आप चाहें तो देव का जयकारा लगा दीजिए, किसी का भी आप जयकारा लगाएं, किंतु जयकारा जरूर लगाएं। और यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो चलिए जल्दी से हम आपको बता देते हैं कौन कौन से हैं वो उपाय। देखिए, ये तो आप सभी जानते हैं कि संसार में बहुत तरह के वृक्ष पाए जाते हैं और सभी वृक्षों का अलग-अलग महत्व होता है। उन्हीं में से कुछ पेड़ पौधे, कुछ वृक्ष ऐसे होते हैं जो देवी तुल्य होते हैं, मतलब कहने की जिन्हें देवी का दर्जा प्रदान किया गया है, जिन्हें देवताओं का दर्जा प्रदान किया गया है। जैसा कि आप जानते हैं, तुलसी का पौधा हो गया, पीपल का वृक्ष हो गया, वट वृक्ष हो गया, ये सभी बहुत पूजनीय पौधे माने गए हैं। तो आपको बता दें कि कुछ वृक्ष ऐसे होते हैं जिनमें दैवीय शक्ति होती है, जिनके अंदर बहुत अलौकिक चमत्कार होते हैं। यदि बात कर लें पीपल के पेड़ की, तो उसमें साक्षात श्री हरि विष्णु का वास माना गया है और समस्त देवी देवताओं का वास भी पीपल के पेड़ के अंदर माना जाता है। यदि हम बात करें शनि के पेड़ की, तो शमी का जो पेड़ होता है उसे शनिदेव की तरह ही देखा जाता है। कहा जाता है कि शनिदेव का उसमें वास होता है। और यदि बात करें आंकड़े के पेड़ की, तो यानी कि हम जब आंकड़े का पेड़ देखते हैं, उसे निहारते हैं, तो ऐसा लगता है कि गजानन को हम निहार रहे हैं। बेल का पेड़ हो गया जो कि बहुत ही पूजनीय है, ये आप भी जानते हैं।
तो आपको बता दें कि हर पेड़ की अपनी अपनी दिव्य शक्तियां होती है, अपने अपने लाभ और अपने अपने चमत्कार होते हैं। अब मान लीजिए किसी भी पेड़ की जिनमें दैवीय शक्ति होती है, उनमें से किसी भी पेड़ की यदि हम सही प्रकार से पूजा कर लेते हैं, अच्छे से उपायों को कर लेते हैं, तो यकीन मानिए आप अपने जीवन की समस्त समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं और आप अपने जीवन में जो चाहे वो पा सकते हैं। बड़ी से बड़ी मनोकामना भी आप अपनी पूरी कर सकते हैं। और यदि हम बात करें सदाबहार के फूल की, तो सदाबहार एक ऐसा फूल है जो सदा खिलता रहता है, हमेशा ये खिला रहता है। इसी कारण इसे सदाबहार का फूल भी कहा जाता है। और इसीलिए दोस्तों, ये जो सदाबहार का फूल है, ये सदा के आपके भाग्य को चमका सकता है, आपकी किस्मत को बदल सकता है। तो इस फूल के बहुत सारे लाभ, बहुत सारे चमत्कार है। हम आपको बहुत ही सरल शब्दों में बताने का और समझाने का पूरा प्रयास करेंगे, जिससे कि आपको किसी समस्या का सामना ना हो। आप उपायों को बहुत अच्छे से समझ के अच्छे से कर सके। आप चाहे तो इनको लिख भी सकते हैं और आप चाहे तो हमारी वीडियो को दोबारा भी देख सकते हैं। आपको उपाय अच्छे से समझ आ जाएंगे। तो देखिए, यदि बात करें सदाबहार के फूल की, उस पौधे की, तो सदाबहार के दो रंग के फूल होते हैं। एक फूल होता है सफेद रंग का और वही दूसरा जो फूल होता है वो होता है गुलाबी रंग का। आपने देखा होगा, हल्का गुलाबी रंग का वो फूल होता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सफेद रंग का जो सदाबहार का फूल होता है वो माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही कारगर फूल है। बहुत ही ज्यादा माता लक्ष्मी को वो फूल पसंद है। और गुलाबी रंग का जो सदाबहार का फूल होता है वो भी माता लक्ष्मी को अति प्रिय होता है, क्योंकि गुलाबी रंग तो माता रानी का सबसे ज्यादा प्रिय रंग है। तो जब आप सदाबहार के इन फूलों का कोई उपाय करते हैं तो इसका मतलब है कि धन खींचने की चाबी आपने अपने पास है। धन खींचने का पौधा अब आपने अपने घर पर लगा लिया है। इसी के साथ दोस्तों, आपको बता दें कि शिव जी को सफेद रंग का जो सदाबहार का पुष्प होता है, जो फूल होता है, शिव जी को सफेद रंग का सदाबहार का पुष्प बहुत ज्यादा प्रिय होता है। यदि आप इस सफेद रंग के पुष्प को शिव जी को अर्पित करते हैं तो आपके जीवन की बहुत सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिल जाएगा और आपके जीवन में जो भी राहु केतु का दोष है वो भी पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। तो जब भी आप सफेद रंग के पुष्प को शिव जी को अर्पित करें या माता रानी को अर्पित करें तो आप अपनी मनोकामना बोल दें। आपकी कैसी भी मनोकामना है वो ज़रूर पूरी हो जाएगी। और यदि आप इस सफ़ेद रंग के पुष्प को शिव जी को अर्पित करते हैं तो शनिदेव भी आपसे बहुत प्रसन्न होते हैं।
यदि आपके पास सदाबहार के पुष्प हैं, आपके घर में कोई पौधा लगा है तो बहुत अच्छा है, किंतु यदि आपके घर में सदाबहार का फूल नहीं है, पौधा नहीं है, तो आपको अपने आसपास ये बहुत ही आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। वहां से भी इन फूलों को ले सकते हैं। तो चलिए सबसे पहला उपाय हम आपको बता देते हैं कि आपको सफेद रंग के सदाबहार के पुष्प लेने हैं और किस दिन इस उपाय को करना है। आपको ये उपाय करना है शुक्रवार के दिन। तो दोस्तों, आपको सफेद रंग के पुष्प तोड़कर लाना है और उनसे ही आपको उपाय करना है। तो उपाय आप कैसे करेंगे, इस चीज को भी आप अच्छे से समझ लीजिए। तो देखिए, आपको सूर्यास्त होने से पहले पहले फूलों को तोड़कर लाना है। तो आपको कितने फूल तोड़कर लाने हैं? या तो आपको 27 फूल तोड़कर लाने हैं और या फिर आपको फूल तोड़कर लानी है। यदि आप 27 फूल तोड़ते हैं तो उसका उपाय अलग है और यदि आप 21 फूल तोड़कर लेकर आते हैं तो उसका उपाय अलग है, किंतु हम आपको बताएंगे, तो इसलिए वीडियो में अच्छे से बने रहे और उपायों को अच्छे से समझे। तो यदि आप 27 फूल तोड़कर लाए हैं सफेद रंग के, ठीक है ना, सदाबहार के 27 फूल सफेद रंग के यदि आप तोड़कर लेकर आए हैं, जब आप 27 फूल सफेद रंग के सदाबहार के तोड़कर ले आएंगे, उसके पश्चात आपको अपने घर के मंदिर के पास आना है और आपको लेना है एक दिया और लंबी बाती का आपको एक दीपक जलाना है। दीपक आप घीच सकते हैं। उसके पश्चात आपको एक लाल रंग का छोटा सा कपड़ा लेना है और लाल कपड़ा वहां मंदिर में आपको बिछा देना है। अब आपको मौली के धागे से लपेटकर इन फूलों की माला बना लेनी है। तो आपने जो 27 फूलों की माला बनाई है, उस माला को आपको माता लक्ष्मी को अर्पित करना है, उनको पहनाना है। किंतु जब आप ये माला पहनाएंगे, उससे पहले आपको 27 बार लक्ष्मी मैया के किसी भी मंत्र का जाप करना है। यदि आपको कोई मंत्र याद नहीं है तो आप बहुत सीधा सरल सा मंत्र ओम महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का बार जप कर ले। उसके पश्चात आप माता रानी को ये माला अर्पित कर दे। उसके पश्चात आपको माता रानी को कुमकुम या हल्दी का तिलक लगाना है और उसके पश्चात आपको महालक्ष्मी चालीसा का पाठ भी करना है और फिर उसके पश्चात आपको माता रानी की आरती करनी है। इस बात का ध्यान रहे कि जब आप चालीसा कर लेंगे, उसके पश्चात आपने जो लाल कपड़ा लिया है उस पर आपको हल्दी से एक स्वास्तिक बनाना है और उस लाल कपड़े पर आपको जो स्वास्तिक आपने बनाया है, उस स्वास्तिक के ऊपर यदि आपने 21 फूलों की माला माता रानी को अर्पित करी है तो 21 चावल दाने आपको उस स्वास्तिक पे रखने हैं। और यदि 27 फूलों की माला आपने माता रानी को अर्पित की है तो 27 ही चावल के दाने आपको उस स्वास्तिक पर रखने हैं। किंतु ध्यान रहे कि चावल बिल्कुल भी टूटा फूटा खंडित नहीं होना चाहिए। और जब आप चावल स्वास्तिक पर डालेंगे तब भी आपको AUM महालक्ष्मी नमः का जप भी करना है। इसके साथ ही साथ अब जो माला आपने माता रानी को अर्पित की थी, वही माला आपको इस स्वास्तिक के ऊपर रख देनी है।
अब इसके पश्चात आपको माता रानी के मंदिर से सिंदूर आना है और आप चाहे तो घर का सिंदूर भी रख सकते हैं। अब आपने जो माला रखी है उस लाल कपड़े पे, उस माला पर आपको वो सिंदूर छिड़क देना है। अब इसके पश्चात आपको उस लाल कपड़े की पोटली बना देनी है और इसके पश्चात दोस्तों आपको उस पोटली को उसी दिन, ठीक है ना, शुक्रवार के ही दिन रात्रि के समय में उस पोटली को रख देना है अपने धन रखने वाले स्थान पर, अपनी तिजोरी में। दोस्तों आपको बता दें, ये उपाय आपको रात्रि के समय करीब 8 बजे के आसपास आपको करना है। वैसे तो आप सूर्यास्त के पश्चात कभी भी इस उपाय को कर सकते, मगर आप 8 से 9 के बीच करते हैं तो बहुत ही उत्तम रहेगा। यदि आप 21 माला का उपाय यह कर रहे हैं तो आपको यह उपाय लगातार 5 शुक्रवार को करना है। मतलब एक शुक्रवार कर लिया, फिर उसके पश्चात दूसरे शुक्रवार कर लिया, तीसरे कर लिया, चौथे कर लिया, पांचवें लगातार जो शुक्रवार पढ़ेंगे, 5 शुक्रवार तक आपको लगातार इस उपाय को करना है। और यदि आप 27 फूलों वाला उपाय कर रहे हैं तो आपको लगातार 4 शुक्रवार करना है। तो देखिए, उपाय चाहे आप 4 शुक्रवार कर रहे हैं या 5 शुक्रवार कर रहे हैं, आप इस बात का ध्यान रखें कि आपको अलग-अलग पोटली नहीं बनानी है। आपने जो सबसे पहली पोटली बनाई है उसी पोटली को आपको लेना है। माला तो आपको हर बार नहीं लेनी है, चावल भी आपको हर बार नहीं लेने हैं, किंतु उसी पोटली के अंदर आपको उन सारी चीजों को रखते चले जाना है। अब देखिए, पांचवा जो शुक्रवार होगा, चाहे 5 शुक्रवार आप ये उपाय कर रहे या 4 शुक्रवार कर रहे हैं, तो जो पांचवा शुक्रवार होगा उस पांचवें शुक्रवार को आपको इस पोटली को लेना है और आपके घर में जहां पर भी मिट्टी हो, मान लीजिए आपके घर में कहीं पर भी मिट्टी है, तो वहां पर आपको इसको मिट्टी में दबा देना है। और यदि मान लो आपके घर में मिट्टी कहीं पर भी नहीं है, पूरी जगह पर आपका फर्श है, तब आपके घर में गमला तो जरूर होगा, तो आप इसे गमले में दबा दीजिए। और आप इस चीज का पूरा ध्यान रखें कि आपको पोटली को पूरी तरीके से नहीं दबाना है। आपने पोटली के अंदर जो माला थी, जो चावल रखे थे, उन चीजों को आपको मिट्टी के अंदर डालना है। कपड़े को आपको मिट्टी के अंदर नहीं डालना है। जो लाल कपड़ा लिया है उसको आपको नहीं डालना है। तो दोस्तों, ये उपाय बहुत आसान है, बहुत ज्यादा कठिन उपाय नहीं है। और यदि आप इस उपाय को कर लेते हैं, फिर आपके जीवन में धन से जुड़ी जो भी समस्या है वो तो समाप्त हो ही जाएगी। आपके जीवन में धन आने के बहुत सारे मार्ग भी खुल जाएंगे, बहुत सारे रास्ते आपके जीवन में खुल जाएंगे जहां से आपको धन प्राप्त होता रहे। और जो धन आपको प्राप्त होगा उसमें निरंतर आपको वृद्धि भी देखने को मिलेगी। और आपको बता दें, इस उपाय को करने से आपके घर में स्थिर लक्ष्मी का वास होगा। तो देखिए, यदि आप 5 शुक्र वाला उपाय कर रहे हैं, 5 शुक्रवार वाला, तब तो आपको छठे दिन ये प्रक्रिया करनी है, छठे शुक्रवार को। और यदि आप चार शुक्रवार वाला उपाय कर रहे हैं तो आपको पांचवें शुक्रवार वाले दिन इस प्रक्रिया को करना है। ठीक है ना? इस बात को आप पूरी तरह से समझ लीजिए। तो दोस्तों, ये तो पहला उपाय जो हमने आपको बताया, बहुत सरल शब्दों में हमने बताने का पूरा प्रयास किया है। यदि आपको फिर भी समझ में नहीं आया है तो आप कुछ भी हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो यदि आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो गाइज प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में जयकारा ज़रूर लगा दीजिए। तो चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की। यदि मान लीजिए आपकी कोई खास मनोकामना है और आपकी कोई मनोकामना आप चाहते हैं कि पूरी हो जाए और बहुत लंबे समय से, बहुत ज़्यादा वक्त से आपकी वो समस्या बनी हुई है, आपकी कोई है जो पूरी नहीं हो पा रही है, तो आपको यह सरल सा उपाय ज़रूर कर लेना चाहिए। चाहे आपकी कैसी भी मनोकामना हो, जैसे मान लीजिए आपके जीवन में संतान सुख आपको प्राप्त नहीं हो पाया है और आप चाहते हैं कि आपको संतान की प्राप्ति हो जाए, या फिर आप एक अच्छे जीवन साथी की कामना करते हैं, आपके विवाह से जुड़ी कोई समस्या है, धन से जुड़ी कोई समस्या है, कहने का मतलब है कि हर प्रकार की समस्या का उपाय है ये एक छोटा सा उपाय। तो दोस्तों, ये उपाय बहुत ही ज्यादा खास उपाय है। क्यों? क्योंकि ये आपकी प्रकार की समस्या को समाप्त करता है और आपकी जो भी मनोकामना है उसे पूरी करता है। इसीलिए ये उपाय बहुत ही ज्यादा खास हो जाता है, इसका महत्व बहुत ज्यादा बांट जाता है। तो इस उपाय को करने के लिए आपको लेने हैं सदाबहार के नौ गुलाबी रंग के फूल, ठीक है ना? हम आपको फिर से बता देते हैं कि सदाबहार के गुलाबी वाले फूल आपको नौ लेने हैं और इसी के साथ आपको तांबे के पात्र में, तांबे के लोटे में जल लेना है और ये उपाय करना है आपको सोमवार के दिन। तो ये उपाय आपको सुबह के समय करना है। सुबह जल्दी उठकर आदि करने के पश्चात आपको स्वच्छ वस्त्र धारण करने हैं और तांबे के लोटे में आप पूरा जल भर लीजिए और उस तांबे के लोटे में आप उन फूलों को डाल दीजिए जो नौ फूल आपने लिए हैं, गुलाबी रंग के सदाबहार वाले फूल। और उसके पश्चात आपको शिवजी के मंदिर में जाकर, शिवालय में जाकर ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करना है पूरे एक सौ आठ बार। और आपको बता दें, आप श्री शिवाय नमस्तु भीम इस मंत्र का जप भी कर सकते हैं। तो आपने जो जल लिया है और जो फूल उसके अंदर डाले हैं वो दोनों आपको शिवलिंग पर अर्पित देने हैं, चढ़ा देने हैं। और ऐसा करते समय जब आपकी जो भी मनोकामना है उसको आप बोल दीजिए। यह उपाय यदि आप कर लेते हैं तो आपकी कितनी भी बड़ी मनोकामना हो, चाहे कैसी भी समस्या हो, वो समाप्त हो जाएगी और आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। चाहे जैसी भी आपकी मनोकामना हो, संतान से जुड़ी हो, व्यापार से जुड़ी हो, धन से जुड़ी हो, स्वास्थ्य से जुड़ी हो, कैसी भी आपकी मनोकामना हो। दोस्तों, आपको बता दें, यह उपाय जो व्यक्ति करता है उसके जीवन में चाहे जैसा भी दोष हो, कोई भी वास्तु दोष हो, कोई भी कुंडली दोष हो, वो पूरी तरह से समाप्त हो जाता है। और आपको बता दें, यह उपाय करना है आपको 5 सोमवार लगातार, ठीक है ना। जब आप पहले सोमवार करेंगे उसके पश्चात दूसरे सोमवार, तीसरे सोमवार, चौथे सोमवार, पांचवें सोमवार, 5 सोमवार आपको लगातार करना है, बीच में गैपिंग नहीं करना है आपको, ठीक है ना, गैप नहीं देना है। दोस्तों, बात करते हैं कि यदि आपने यह उपाय सोमवार के दिन सुबह के समय किया है और 9 से 10 के बीच किया है तो आपको हर सोमवार को वैसे ही करना है जैसे आपने पहले सोमवार को किया है। इस चीज को आप खास करके रखें। तो दोस्तों, यदि आप इस उपाय को कर लेते हैं तो आप अपनी कैसी भी मनोकामना पूरी कर सकते हैं। इन छोटे सरल से उपायों को करके आपको अपने मन में पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरा विश्वास होना चाहिए, तब ये उपाय असर करते हैं।